हरे कृष्णा, मैं Bhagavat Das आप सभी भक्तों का स्वागत करता हूँ मेरा इस वीडियो सेशन में। और साथ ही साथ मैं आप सभी भक्तों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ देना चाहूँगा। दीवाली आ गई है फाइनली, और अभी बहुत सारे सेल्फ मेड एनवायरमेंटल साइंटिस्ट अपने अपने रिसर्च सेंटर से बाहर आएंगे और आके ज्ञान देंगे कि दीवाली में आप लोग पटाखे मत फोड़िए। तो इसी के ऊपर हमने सोचा एक वीडियो बनाते हैं, लोगों को थोड़ा बहुत बताते हैं, समझाते हैं कि क्यों फोड़ना चाहिए पटाखे और क्यों नहीं फोड़ना चाहिए। बहुत सारे इसका कारण के बारे में हम बात करेंगे। लेकिन ये जो लोग हैं, जो सेल्फ मेड साइंटिस्ट लोग हैं, ये लोग अपने अपने गुफा से बाहर आएंगे और लोगों को ये बताएंगे, दो बड़े कारण देंगे कि पहली बात तो एयर Pollution बहुत होता है और दूसरा जानवरों पे अत्याचार होता है, आप लोग दीवाली मत मनाए मनाइए। और भोले भाले जनता को इस दोनों बातों से, दोनों पॉइंटों से गुमराह करने की कोशिश करेंगे। तो हम भी इसी बहती गंगा में थोड़ा हाथ धोने का प्रयास करेंगे आज और थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे इसके ऊपर। तो देखिए, ये जो सबसे बड़े जो दो कारण ये लोग देते हैं, जो सेल्फ मेड साइंटिस्ट, ये लोग बताते हैं कि एयर Pollution होता है और जानवरों पे अत्याचार होता है, जानवरों के लिए हानिकारक है दीवाली मनाना, पटाखे फोड़ना बेसिकली। तो तो पहले एयर Pollution के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि दीवाली का मौसम है तो एयर Pollution होगा ही होगा, पटाखे के बिना भी हो रहा है, ऐसे नहीं कि नहीं हो रहा है, तो उसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले तो Pollution क्या होता है। देखिए, Pollution वो चीज़ है, जैसे भगवान ने या प्रकृति ने हम सब जीव को जीने के लिए कुछ व्यवस्था इस धरती पर किया है, इस दुनिया में किया है। उन व्यवस्थापन जो किया है उसका नष्ट करना ही, उसको ख़राब करना, गंदा कर देना ही एक तरीके से Pollution कहलाता है। और यही Pollution है। जैसे मिट्टी ख़राब कर देना भी Pollution है, पानी ख़राब कर देना Pollution है, हवा को ख़राब कर देना भी Pollution है। तो ये सब मिला के Pollution होता है। अब जैसे हमने बताया मिट्टी का Pollution होता है, पानी का Pollution होता है, एयर का Pollution होता है। तो इसके पीछे भी कई सारे कारण होता है जिसके कारण से इतने सारे Pollution होता है। उससे पहले हम जानेंगे Pollution से क्या नुकसान होता है। तो वैसे तो पानी मिट्टी से बहुत सारे नुकसान होता है, लेकिन अभी एयर Pollution के बारे में बात करेंगे क्योंकि दीवाली का मौसम है तो एयर Pollution अभी पीक पर रहेगा। तो देखिए, एयर Pollution में बहुत सारे नुकसान होता है। जैसे जो टोटल बीमारी है, मैं कुछ बीमारी ऐसे मेंशन किया है, मैं आपको थोड़ा बताता हूँ। जैसे अस्थमा, अस्थमा का जितना भी बीमारी है, मतलब जितने लोग हैं उसमें से 57% लोग एयर Pollution की वजह से अस्थमा का शिकार होते हैं। उसके बाद टीबी और लंग इन्फेक्शन जो होता है, 24 मतलब टोटल केस का 24% जो केस होता है एयर Pollution की वजह से होता है। इसके अलावा जो इन, इन स्किन इन्फेक्शन होता है उसका 14% एयर Pollution की वजह से होता है। साथ ही साथ जो आई इन्फेक्शन है यानी आंखों का जो बीमारी, उसका 12% एयर Pollution की वजह से होता है। कैंसर जैसे बड़ी बीमारी, उसका भी बारह परसेंट आपका एयर Pollution की वजह से होता है।
और जो हमारा वातावरण है उसमें जो भी इम्पैक्ट आजकल पड़ रहा है, चाहे उसका आप ग्लोबल वार्मिंग ले लीजिए, गर्मी बढ़ रहा है वो ले लीजिए, ग्लेशियर पिघल रहा है वो ले लीजिए, उसका टोटल का जो दस परसेंट है वो होता है एयर Pollution की वजह से। और जो लाइफ स्पैन है अल्टीमेटली वो तो डिक्रीज़ हो ही जाता है, है ना, वो भी तीन चार परसेंट कहीं ना कहीं एयर Pollution की वजह से होता है। तो ये तो हो गया एक तरीके से एयर Pollution के बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं वो जो सीजनल एक तरह ना सीज़न आते हैं, दीवाली मौसम आते हैं, जिनका मतलब एक तरीके से पेशेंट बन जाते हैं जो लोग, जिनको बहुत सारी बीमारी होने लगती है, पटाखे का आवाज़ सुनते हैं या पटाखे का नाम सुनते हैं जिनका अस्थमा होने लगता है, उनके बारे में बात करते हैं। उनके पेट में, उनके फेफड़ों में पेट दर्द होना चालू हो जाता है, है ना, उनके किडनी में चक्कर आना चालू हो जाता है, ऐसा बहुत सारे चीज़ें उनको होने लगता है। पटाखे का नाम सुनते हैं कि पटाखे आ रहा है, हिंदू त्यौहार आ रहा है तो अभी तो हम मर जाएंगे, पटाखे फोड़ेंगे तो मर जाएंगे। बाकी और कुछ हो जाए किसी और वजह से अगर Pollution हो रहा है तो उसका तो उसको कोई लेना देना है नहीं। तो हमें यहाँ पे ये जानना बहुत ज़रूरी है क्या ये जो एयर Pollution ये सिर्फ पटाखे की वजह से होता है या इसके पीछे और कोई कारण है, और पटाखे की वजह से अगर होता है तो कितना होता है। तो देखिए, सबसे पहले जो कंस्ट्रक्शन कंपनी चलता है, क्या उसकी वजह से एयर Pollution नहीं हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। कितना हो रहा है वो भी मैं बताता हूँ आपको। फोर्टी फाइव फाइव परसेंट जो एयर टोटल एयर Pollution का forty five percent air pollution जो होता है कंस्ट्रक्शन कंपनी की वजह से होता है। उसके बाद ट्रांसपोर्ट की वजह से फोर्टीन परसेंट होता है, यानी चौदह परसेंट एयर Pollution ट्रांसपोर्ट की वजह से होता है। फैक्ट्री और इंडस्ट्री की वजह से एट परसेंट Pollution होता है टोटल Pollution का, eight percent air air pollution transport company sorry आपका फैक्ट्री और इंडस्ट्री की वजह से होता है। इसके अलावा जो डीजल जनरेटर चलाते हैं लोग, उसकी वजह से टोटल Pollution का नौ परसेंट उसकी वजह से Pollution होता है। उसके बाद खाना बनाने से भी एयर Pollution होता है, कितना कंट्रीब्यूशन है उसका? उसका सात परसेंट। परली पराली जो धान का, जो धान काटने के बाद जो उसका आगे का हिस्सा, मतलब नीचे का जो हिस्सा बचा रहता है, जड़ जिसको कहता है, मतलब एक फीट डेढ़ फीट कई जगह उससे कम, कई जगह उससे ज़्यादा ऐसा बचा रहता है, उसको जलाने से भी आपका एयर Pollution होता है। कितना होता है? सात, उसका भी मतलब तीन चार परसेंट है उसका। तो हंड्रेड में से तो almost ninety nine point five percent तो इसी का हो गया। क्या दीवाली से, दीवाली में पटाखे फोड़ने से एयर Pollution नहीं होता है? बिल्कुल होता है। कितना होता है? जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, उससे भी कम। वो भी कब? सिर्फ दो ही दिन, सिर्फ दो दिन में zero point five percent pollution का कंट्रीब्यूशन है पटाखों का एयर Pollution में। तो आप इसी को बंद करना चाहते हैं। कभी आ, कभी आप ये तो नहीं बोलते कंस्ट्रक्शन कंपनी बंद कर दो, मिट्टी के घर में रह लेंगे, क्योंकि देखिए आपका कहने का मतलब है Pollution होगा, Pollution होने के बाद आदमी मर जाएगा तो फ़ायदा क्या है ना, दीवाली मनाने का फ़ायदा क्या? तो यही सवाल मैं आप लोगों से करता हूँ। ठीक है, कंस्ट्रक्शन कंपनी हो रहा है तो उसकी वजह से फोर्टी फाइव परसेंट Pollution हो रहा है तो उससे भी आदमी मर जाएगा, फिर उस बिल्डिंग में रहेगा कौन? इससे बढ़िया बिल्डिंग बनाइए मत, गाड़ी चलाइए मत, खाना बनाइए मत, कुछ करिए मत, Pollution बचाइए। उसको आपको तोड़ या जोड़ नहीं निकालना, आपको बस दीवाली के पीछे पड़ जाना है, पटाखे के पीछे पड़ जाना है, हाथ धो के कि इसको बैन करो पहले।
है ना। देखिए, दीवाली में पटाखे बैन करके एयर Pollution कम करना कब पॉसिबल है? ये भी पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है? जैसे एक आदमी जो पूरा साल दबा के नॉन वेज खाता है, दबा के तेल वाला चीज़ खाता है, गलत मतलब जंक फूड खाता है पूरा, और उसका वजन हो गया 100 किलो, और उसको आप बोल दो एक दिन तुम जिम जाओ और अपना पूरा स्लिम फिट होकर बाहर आओ। अगर ये जिस दिन पॉसिबल होगा उसी दिन पटाखे जलाना हम बंद कर देंगे। ये आप पहले पॉसिबल करा के दिखाओ, नहीं हो सकता, क्योंकि आप पूरा साल तो आप खाए पिए रहे हो और एक दिन में क्या हो जाएगा। इसी तरह पूरा साल आप इतना 99.5% Pollution बाकी चीज़ों की वजह से हो रहा है, और अब एक दिन के दिवाली को उसका सब कारण, सब दोष दिवाली को दे देते हो। जैसे मतलब ना बड़े अमीर लोग पैसे के पावर से एक गरीब को दबा देता है और सारा दोष गरीब का मतलब सर पे आ जाता है। इसी तरह ये बाकी सारे जितने भी कारण है Pollution होने का, ये सब, इन सब का दोष जो है सिर्फ पटाखे के ऊपर आ जाता है, दिवाली के ऊपर आ जाता है, क्योंकि हिंदू कुछ बोलते नहीं है, हिंदू सो रहा है और सोता रहेगा आगे भी, पहले भी सोया अब भी सो रहा है, आगे भी सोएगा, क्योंकि बोलता है ही नहीं। ये सब कारण है। और इन प्रोपोगंडा फैलाने के लिए तो ये सब लोग तो बैठे ही है, है ना, लिबरांडो टाइप लोग जो बिल से बाहर आएंगे और अपना ज्ञान देंगे। तो अगर आपको सच में एनवायरनमेंट की या वातावरण की इतना चिंता है तो बाकी चीज़ों के ऊपर कभी डिस्कशन करिए ना, सिर्फ पटाखे के पीछे क्यों पड़ जाते हैं। तो ये तो हो गया आपका दिवाली की वजह से एयर Pollution की। अब दिवाली ना मनाने का एक कारण ये लोग और भी देते हैं, वो है जानवरों पर अत्याचार, कि लोग जानवरों पर अत्याचार होता है दिवाली से। कैसे अत्याचार होता है, इसका क्या मतलब कैसे अत्याचार दिवाली, आप ये प्रूफ करके दिखाइए। अब ये लोग बोलेंगे दिवाली पे लोग पटाखा छोड़ देते हैं जानवरों के ऊपर। देखिए, पहली बात तो, और ये सीधी बात है कि दिवाली में जानवरों पे अत्याचार करना ये कोई रिवाज नहीं है। अगर कोई गलत तरीके से इसको कर रहा है तो आप उन लोगों को पकड़िए ना। आप दिवाली क्यों बंद करा रहे? इस तरह तो मतलब बस में चढ़ते जेब कट जाता है तो क्या बस चलाना बंद कर दे, ट्रांसपोर्ट बंद कर दे? नहीं ना, उन जेब कतरों को पकड़िए। इसी तरह अगर कोई लोग जानवर पर अत्याचार कर रहा है, पटाखे उनको जैसे कुत्ते के पूंछ पे पटाखे बांध देना या कुत्ते के ऊपर पटाखे फोड़ देना, उस <coughs> आदमी को पकड़िए ना। अब दिवाली क्यों बंद कराना चाहते हैं आप? बंद चलो, बस चलाना तो नहीं बंद कर सकते जेब कतरे की वजह से, आप बस सावधान कर सकते हैं या फिर जेब कतरों कतरा को पकड़ सकते हैं। इसी तरह अब उन जो दोषी लोग उनको पकड़िए, अब दिवाली के क्यों क्यों पीछे पड़ जाते हैं? तो ये कहीं का न्याय नहीं है दिवाली पे पटाखे बैन करना। और रही बात, अगर जानवर की आपको इतना ही चिंता हो रहा है, आपको पता है कितना लाखों करोड़ों गाय, भैंस, मुर्गी ये सब कटता है, कभी आपने उसके ऊपर तो नहीं बोला, कभी आपने ये नहीं बोला कि खेती ख़त्म, मतलब जो गाय के चराने के लिए जो जगह है उसको ख़त्म करके बिल्डिंग बनाया जाए, कभी आपके आपने उसके बारे में नहीं बोला। सड़क पे इतना कुत्ता, इतना गाय भैंस एक्सीडेंट का पड़ा रहता है, कभी आपने उसको नहीं उठाया। ये सब तो करते नहीं, बस दिवाली को दिवाली दिवाली करके आप मतलब छाती पे आप ऐसे लगता है कि पटाखे आपका छाती पे फोड़ा जा रहा है, ऐसे आप बिहेव करने लगते हो। तो ये सब सिर्फ और सिर्फ दोगलापन है और कुछ नहीं। अगर आपको सच में चिंता होती तो आप कुछ प्रैक्टिकल करते, सिर्फ बैठ के ज्ञान नहीं देते।
कि ये मत करिए, वो मत करिए, ठीक है। देखिए सीधी बात, ये जो लिब्रांडो टाइप लोग हैं, इनको दीवार एयर Pollution से कोई मतलब नहीं है, इनको जानवरों की रक्षा के लिए रक्षा से कोई मतलब नहीं, इनको सिर्फ मतलब है दीवाली में हिंदू त्योहारों को कैसे बंद किया जाए। बाकी जो धर्म है उसमें इतना गाय को काटा जाता है, उसके बारे में आपकी कभी जबान नहीं खुलती। क्यों नहीं खुलती? उस समय क्या होता है, आपके जबान में क्या मेंढक घुस जाता है या और कुछ होता है? कि उस समय तो आप कुछ नहीं बोलते कि गाय मत काटे, ये बंद कर दीजिए, त्यौहार बंद कर, लाखों करोड़ों मतलब आप देखेंगे जो उस धर्म के जो कंट्री है उसमें खून की नदियाँ बहती है, तब तब आप आँखों में क्या होता है, मोतियाबिंद हो जाता है आपका आँखों में, है ना, आपका जुबान को लकवा मार जाता है, तब तो आप कुछ आप लोग कुछ नहीं बोलते। दीवाली आते ही दो, दो दिन के लिए सेलिब्रेशन क्या करें, सब कुछ हो जाता है। उस समय पूरा आपका ग्लेशियर का बर्फ़ पिघल जाता है, है ना, भारत पे एलियन का कब्जा हो जाता है, बहुत कुछ हो जाता है। भारत से दुनिया से पृथ्वी से सूर्य का दूरी कम हो जाता है, है ना, 400 डिग्री तापमान पहुंच जाता है, बहुत कुछ हो जाता है। लेकिन बाकी समय आपको कुछ नहीं होता। तो मैं आप सभी भक्तों से निवेदन करूंगा, इन सब लिब्रांडो टाइप लोगों के बातों में मत आइए, अपना दीवाली मनाइए, पटाखे फोड़िए, सब करिए, ठीक है। ये लोग ऐसे बोलते रहेंगे क्योंकि इनको कुछ काम है नहीं, ये फालतू में लोगों को गुमराह करते रहते हैं। लेकिन बात यहाँ पे ये आता है कि आ, ये तो हम ये आप, हमने आपको ये बता दिया कि ठीक है दीवाली पटाखा फोड़ना चाहिए, ठीक है। अगर कोई आपको बोले कि नहीं फोड़ना है तो सबसे पहले उस आदमी को फोड़िए और उसका उसके ऊपर फिर पटाखे फोड़िए, ठीक है। आदमी को नहीं छोड़ना जो आपको मना कर पड़ा, वो जो ज्ञान स्पेशल जो ज्ञान दे रहा है, ठीक है, उसको बोले तू जा पहले जाके कंस्ट्रक्शन कंपनी बंद करा क्या, ट्रांसपोर्ट कंपनी बंद करा क्या, ये कर क्या, जो जो आपको कारण मैंने बताया उस कारण को उनको बताया, वो सब वो बंद करके आके उसके बाद है कि आपको ज्ञान देगा। इससे पहले अगर ज्ञान दिया तो उसको पहले फोड़ डालिए, उसके बाद आप दीवाली मनाइए। लेकिन दीवाली तो मनाना ही है, पटाखे भी फोड़ना है, ठीक है। आप लोग ये ध्यान में रखिए, नहीं तो ये लोग ऐसे ही समाज को और हिंदू को दबाते रहेंगे। अब बात करते हैं <clears throat> क्या दीवाली में सिर्फ पटाखा फोड़ना ही काफ़ी है? अगर पटाखा फूट फूट गया तो क्या दीवाली मनाना हो गया? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो क्रिकेट मैच जीतने के बाद भी पटाखा फोड़ा जाता है, शादी ब्याह में भी फटा पटाखा फोड़ा जाता है, कोई नेता अगर इलेक्शन जीत जाए तो भी पटाखा फोड़ा जाता है। तो इसका मतलब क्या सारा दीवाली हो गया? नहीं, पटाखा फोड़ना सिर्फ और सिर्फ एक खुशी जाहिर करने का तरीका है, ठीक है, ये खुशी जाहिर करने का तरीका है। लेकिन खुशी किस बात का? कुछ तो कारण होगा जिसके वजह से हमें खुशी आया, फिर हमने पटाखा फोड़ा। जैसे दीवा मतलब क्रिकेट मैच में पटाखा फोड़ते, खुशी है, किस बात का खुशी? क्रिकेट टीम मैच जीत गया, है ना, नेता जीत गया, इस खुशी में पटाखे फोड़े, शादी और इस खुशी में पटाखा फोड़े, उसके पीछे खुशी होता है, उस खुशी के कारण से दीवाली में पटाखा फोड़ के उसका सेलिब्रेशन किया जाता है। तो दीवाली में पटाखा फोड़ने का पीछे कारण तो है, उसको मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम ये देखेंगे अलग अलग राज्यों में इसको अलग अलग तरीके से मनाया जाता है। आप जाएंगे बंगाल की तरफ तो उस तरफ आपको मिलेगा लोग Kali Pooja करते हैं, बकरा बकरा बलि चढ़ाते हैं, फिर वो लोग करते हैं अपना जो भी। आप चलेगा नॉर्थ की तरफ चलेगा, वहाँ पे लोग लक्ष्मी गणेश का पूजा करते हैं और कुछ लोग जुआ खेलने लगते हैं, सब अपना ड्रीम इलेवन या ऐसे बहुत सारे मतलब नाम है कंपनी के, ये सब खोल के बैठ जाते हैं, है ना, सब जुआ खेलते बेसिकली। तो क्या ये सब दिवाली मनाने का तरीका है? बिल्कुल नहीं। देखिए लक्ष्मी गणेश की पूजा कुछ हद तक ठीक है, चलिए आप देवी देवता का पूजा कर रहे हैं, ठीक है, आप कम से कम आध्यात्मिक चीज़ें कर रहे हैं, Kali Pooja कर रहे हैं, ठीक है, चलिए आपने देवी का पूजा किया, कुछ आध्यात्मिक हो गया। लेकिन जुआ खेलना ये कैसा दिवाली है? जुआ खेलना कोई दिवाली थोड़ी होता है, वो तो कुछ अलग गलत चीज़ हो गया, बल्कि उस चीज़ का मना करके मत करिए। तो त्योहारों में अगर ये गलत चीज़ करेंगे तभी ये जो लिबरानो टाइप लोग हैं इनको और मौका मिल जाता है आपको मना करने का, क्योंकि आप अपना त्यौहार ठीक से मना ही नहीं रहे, इसीलिए उनको जोर मिल जाता है कि भाई ये तो इसको पता ही नहीं दिवाली क्या होता है, ये पटाखा फोड़ के नाच लेता है, कुछ हो जाता है। तो बोलेंगे जब आपको किसी भी त्यौहार के पीछे का कारण नहीं पता होगा तो ऐसे लिबरानो टाइप लोग आपको बहुत सारे बात ऐसे बोलेंगे। इसीलिए सबसे पहले आप इस बात को पता करिए कि दिवाली हमें क्यों मनाया जाता है, क्या खुशी है जिसके वजह से हमें दीपों की लड़ी दीपों की लड़ी लगाया जाता है और पटाखे फोड़ा जाता है। आपको पता है ही नहीं तो आप क्या, आपको, आप बाहर के लोग आकर बोलेंगे आपको। होता है ना, जब आपका घर घर में आपको कुछ पता ही नहीं घर में क्या करना है, तो बाहर घर के लोग अगर घर में आपके घर में नियम दिखाएंगे। इसीलिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए दिवाली हम क्यों मना रहे हैं। अगर हम बिना उसका कारण जाने, बिना उसके पीछे का लॉजिक जाने, बीचा बिना उसके पीछे के स्टोरी जाने अगर हम दिवाली मनाते रहेंगे तो ये कहीं ना कहीं अंधविश्वास जैसा ही हो जाएगा। और अगर आपने पता नहीं किया तो फिर आपके आने वाली पीढ़ी को भी पता नहीं रहेगा और धीरे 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 ख़त्म हो जाएगा। फिर लोगों को लगा हाँ दिवाली मतलब पटाखा फोड़ना ही होता और कुछ नहीं होता। उसके बाद क्या होगा, हाँ तो ठीक है पटाखा फोड़ना बंद कर देते, एनवायरनमेंट ख़राब होगा, क्योंकि उनको उसके पीछे का कारण नहीं पता है ना। इसी तरह इसीलिए मतलब दिवाली के पीछे का कारण हमें जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो देखिए दिवाली इसीलिए मनाया जाता है कि इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने दामोदर लीला किया था, जिसके लिए एक अलग अलग वीडियो में दामोदर लीला के बारे में हम बताएंगे। इसलिए इस दिन भगवान दामोदर ने, दाम मतलब रस्सी और उदर मतलब पेट, तो भगवान भगवान कृष्ण को यशोदा मैया ने बांधा था रस्सी से उक्कल के साथ। तो ये जो दामोदर लीला है बहुत अच्छा लीला है, ये लीला इसी दिन हुआ था, ठीक है। तो ये एक पहला कारण दिवाली का कि भगवान बन गए थे भक्तों के हाथों, तो ये एक अलग खुशी होता है कि देखिए भगवान भक्त के हाथों बन गए हैं। और एक सबसे बड़ा जो कारण है वो है इसी दिन रावण को मारने के बाद भगवान राम जी माता सीता के साथ अयोध्या वापस आए थे। ये होता है खुशी। इस खुशी के मारे लोग पटाखा फोड़े थे। ऐसा नहीं अयोध्या अयोध्यावासी जैसे देखे कि अरे राम आ गए, चलो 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 सब बोरिया बिस्तर बांधो, पैसे ले लो, गड्डी ले लो, चलो चलते हैं कहीं जुआ खेलते हैं, चल चलो चलते हैं कैसीनो में जाते हैं जुआ खेलते हैं। ऐसा तो नहीं किया होगा उन्होंने। उन्होंने दीप लगाया, पटाखे फोड़े, खुशी जाहिर किया, उनका स्वागत किया। तो हमें भी दीपावली में पटाखा फोड़ के उनका स्वागत करना चाहिए कि आइए आप हमारे जीवन में आइए, आप आप हमारे घर में आइए, है ना।
ताकि हमारे जीवन उज्जवल हो, हमारे हम आध्यात्मिक प्रगति हमारा हो। ऐसा नहीं कि जुआ खेलने बैठ गए, लक्ष्मी गणेश की पूजा करने बैठ गए कि हाँ पैसा दो, धन दो, दौलत दो। नहीं, भगवान की सेवा करना चाहिए, भगवान से अपने आप को जोड़ना चाहिए। और उस दिन भगवान वापस आए हमारे घर, जैसे हमारे घर में कोई वापस आए तो खुशी होता है ना, अच्छा अच्छा खाना बनाते हैं हम लोग, फिर उनको खिलाते हैं। जैसे कई लोग जो बाहर पिताजी लोग काम करते हैं तो जब घर में आते तो किसी के माता जी के पत्नी माता जी के पति बाहर है तो घर में आते तो उनके लिए अच्छा अच्छा खाना बनाते हैं, है ना। एक त्यौहार एक तरीके से त्यौहार का माहौल होता है घर में कि कोई घर से बहुत दिन बाद बाहर से घर आ रहा है। इसी तरह जब राम और सीता घर आए थे तो खुशी के मारे अयोध्यावासी ने ऐसा दीवाली मनाया था। तो तब से ये चल रहा है, लेकिन अभी उसका कोई दूसरा ही मतलब बन गया। क्योंकि क्योंकि हमें कभी शास्त्र हमने कभी पढ़ा नहीं, हमने कभी जानने की कोशिश नहीं किया, हम बस पटाखे फोड़ते गए, जुआ खेलते गए, लक्ष्मी गणेश की पूजा करते, लालच में हम रह गए, हम इसका ओरिजिनल कारण हमने जानने की कोशिश नहीं किया। तो हमें क्या करना चाहिए दीवाली के दिन? देखिए पटाखा फोड़ना चाहिए, वो तो खुशी जाहिर करने का कारण है, मतलब एक तरीका है, लेकिन जो मेन काम है वो है हमें भगवान के साथ हम अपने आप को जोड़ना चाहिए, हमें रामायण पढ़ना चाहिए, हमें दामोदर अष्टकम का श्रवण करना चाहिए, भगवान को दीप दिखाना चाहिए, है ना, उस लीला का श्रवण करना चाहिए, भगवान की कथा सुनना चाहिए, भगवान का कीर्तन करना चाहिए। आपका पूरा दिन भगवान पे समर्पित होना चाहिए, नहीं कि जुआ पे। जुआ देखिए, पहले तो जुआ खेलना ही नहीं है, ठीक है, गलत चीज़ है, जुआ नहीं खेलना है, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कई कई फैमिली में ऐसा होता है कि उनका चल रहा है तो शुरुआत से वो लोग उनका मेंटली ऐसा माइंड से ऐसा कॉन्क्रीट हो गया कि वो छोड़ नहीं पाते, ठीक है, लेकिन मेन पर्पस को भूलिए मत। वो साइड वाला चीज़ है, पटाखा फोड़ना भी एक ना कहीं ना कहीं थोड़ा साइड वाला चीज़ है, लेकिन मेन पर्पस है भगवान से अपने आप को जोड़ना। पटाखे रात में फोड़िए, लेकिन पूरा दिन आप भगवान से जुड़े रहिए, रामायण पढ़िए, महाभारत पढ़िए, भगवान की कथा सुनिए, दामोदर लीला सुनिए, दामोदर अष्टकम गाइए, दीप दिखाइए, उपवास रखिए, भगवान को भोग लगाइए, वही प्रसाद को पाइए, ये सब करिए। सिर्फ पटाखे पटाखे में अटक जाएंगे तो फिर ये लोग ऐसे बोलेंगे ही बोलेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप भी गलत और हम भी गलत है कि हम सिर्फ पटाखे फोड़ते हैं, हम ओरिजिनल जो पर्पज़ है उसको भूल जाते हैं, और जो उसका एक साइड होता है, एक साइड का एक वो छोटा सा चीज़ लेके बैठे रहते हैं पटाखा। नहीं, सिर्फ पटाखा फोड़ना हमारा उद्देश्य नहीं है, हमारा उद्देश्य भगवान का स्वागत करना अपने घर में, और उस खुशी में भगवान आए हमारे घर पे, उस खुशी में हमें पटाखा फोड़ना चाहिए, है ना। सिर्फ पटाखे पे अटक रहे अटक जाएंगे तो फिर कुछ दिन बाद ये त्यौहार भी ख़त्म हो जाएगा और हम मजबूरन इस त्यौहार को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास कारण नहीं रहेगा पटाखे फोड़ने का। लोग बोले किस लिए पटाखे फोड़ते हैं, कुछ लिए बोले, आप ऊपर नीचे देखते रहेंगे, पता ही नहीं किस लिए पटाखे फोड़ते हैं, बोलेगा ठीक है फिर बंद करो। लेकिन अगर आपको पता होगा इसीलिए हम पटाखे फोड़ते हैं तो वो लोग भी बोलेंगे हाँ ठीक है। जैसे शादी होता है, अब नॉर्मल जाके सड़क पे पटाखे फोड़िए आपको पुलिस पकड़ लेगा नॉर्मल टाइम पे, दीवाली पे नहीं। लेकिन ये शादी हो रहा है, शादी के सामने एक पटाखे फोड़े तो पुलिस आपको कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि पुलिस को पता है बस शादी हो रहा है इसीलिए पटाखे फोड़ रहा है। इसी तरह हमें अगर पता होगा राम सीता वापस आए इसलिए हम पटाखे फोड़ रहे तो सामने वाला भी हमें कुछ नहीं बोलेगा। तो कहीं ना कहीं हमें खुद को भी सुधारने का जरूरत है। अगर हम खुद को सुधारेंगे तो धीरे धीरे समाज भी सुधर जाएगा। और ये जो लिबरेरियन टाइप के लोग हैं ये अपना रिसर्च सेंटर में या गुफा में दुबक के बैठे रहेंगे, ये लोग भी आगे कुछ नहीं बोलेंगे। तो इससे इसीलिए सबसे पहले हमें दिवाली का पीछे का कारण और उसका महत्व हमें जानना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ आप सभी भक्तों को थोड़ा बहुत जितना हो पाया उतना मैं समझा पाया हूँ। तो कोशिश करें कि अगली बार जब जब भी दिवाली मनाए तो माइंड में आपका ये चलना चाहिए, हमें भगवान से जुड़ना है, बस मानव जीवन को भगवान से जुड़ के सफल बनाना है। हरे कृष्णा।